और बड़ी खबर, बॉलीवुड अभिनेता शाहरुख खान को पठान फिल्म के दौरान मिली धमकियों के बाद महाराष्ट्र सरकार ने उनकी सुरक्षा बढ़ा दी है। शाहरुख खान को सरकार ने Y+ Scott की सुरक्षा दी है। हाई पावर कमेटी के रिकमेंडेशन के बाद शाहरुख खान की सुरक्षा Y+ Scott कर दी गई है। शाहरुख खान के साथ अब राज्य की वीआईपी सुरक्षा यूनिट के 6 ट्रेंड कमांडोज की टीम हर समय होगी, जो MP5 machine gun, AK-47 assault rifle और ग्लोक पिस्टल से लैस होंगे। शाहरुख की सुरक्षा के अलावा उनके घर पर मुंबई पुलिस के 4 जवान 24 घंटे वेपन के साथ पहरा देंगे। शाहरुख खान को ट्रैफिक क्लियरेंस व्हीकल भी होगी जो ट्रैफिक क्लियर करेगी, ताकि शाहरुख खान की गाड़ी के आगे पीछे भी कोई ना कोई आए और उनकी गाड़ी कहीं से भी ट्रैफिक में ना फंसने पाए।
अभिनेता शाहरुख खान को Y+ category की सुरक्षा दी गई है। जानकारी है कि जब से पठान फिल्म रिलीज हुई थी उसके बाद से शाहरुख खान को सोशल मीडिया की तरफ से लगातार धमकी मिल रही थी। हम आपको तस्वीर दिखाते हैं कि शाहरुख खान का बैंड स्टैंड इलाके में मौजूद ये मन्नत बंगला है, जहां पर धमकी मिलने के बाद शाहरुख खान को 2 पुलिस कांस्टेबल जो है मुहैया कराई गई थी सुरक्षा के तौर पर। लेकिन हाई पावर कमेटी की बैठक के बाद अब ये तय किया गया है कि शाहरुख खान को Y+ grade की सुरक्षा जो है दी जाएगी। मैं आपको बता दूं, Y+ की जो सुरक्षा श्रेणी होती है उसमें कुल 11 सुरक्षा कर्मी होते हैं, जिसमें से 6 कमांडो लेवल के कर्मचारी होते हैं, जिनके पास MP5 type के गन और AK-47 type के गन होते हैं। MP5 जो मशीन गन है उसकी क्षमता जो है नज़दीकी मारक की काफ़ी तेज होती है, यानी 25 मीटर से लेकर के 100 मीटर तक के टारगेट को आसानी से पूरा कर लेते हैं और 1 मिनट में इस गन के जरिए 600 गोलियां चलाई जा सकती है। यानी कुल मिलाकर देखा जाए कि पठान फिल्म के बाद जिस तरह से जवान फिल्म रिलीज हुई और शाहरुख खान को लेकर के लगातार जिस तरह से धमकियों वाला सिलसिला शुरू हो रहा था, उसे ध्यान में रखते हुए अब ये तय किया गया है कि शाहरुख खान को Y+ grade की सुरक्षा दी जाएगी। और जिस तरह से मैंने कहा कि Y+ security किस तरह से होती है, उस तरह के कमांडो अब जो है शाहरुख खान के साथ रहेंगे। साथ ही शाहरुख खान जहां भी जाएंगे उनके साथ एक ट्रैफिक क्लियरिंग करने का जो कार होता है ट्रैफिक पुलिस का वो रहेगा, ताकि ट्रैफिक में भी शाहरुख खान के आगे पीछे कोई ना रुक सके, अगर रुकता है तो काफी दूर रहे। यानी कुल मिलाकर देखा जाए कि लगातार धमकी मिलने के बाद अब सरकार ने यह तय किया है कि शाहरुख खान को Y+ security दिया गया है। कैमरामैन अविनाश लोंडे के साथ प्रशांत पांडे, News18 Mumbai.
और खबर इजराइल से जुड़ी हुई, हमास युद्ध के बीच अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के छात्रों ने कैंपस में प्रदर्शन किया है। एएमयू के छात्रों ने फलस्तीन के समर्थक में नारेबाजी की है, धार्मिक नारेबाजी की है और अल्लाहू अकबर के नारे लगाए हैं। इस दौरान हाथों में स्टैंड विद फिलिस्तीन, एएमयू स्टैंड विद फिलिस्तीन लिख करके पोस्टर लिए हुए वो नजर आए। इजराइल और हमास के बीच शनिवार से युद्ध जारी है और शनिवार सुबह जब हमास ने चंद मिनटों में इजराइल पर हजारों रॉकेट बरसाए, उसके बाद एक्शन में आए इजराइल ने जवाब दिया। इस बीच अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के सैकड़ों छात्रों ने फलस्तीन के समर्थक में कैंपस में प्रदर्शन किया और इस दौरान उन्होंने we stand with फलस्तीन के समर्थन में धार्मिक नारेबाजी की।
बिल्कुल जी, फ़िलिस्तीन के समर्थन में हम फ़िलिस्तीन के साथ खड़े हैं और हमें जो है अफसोस है और हमारे दिल में तकलीफ़ भी है और हमारी दुआ है और हमारे तमाम जितने हमारे मुस्लिम लीडर हैं उन तमाम लोगों से हमारी दरख्वास्त है कि वो जो है उनका सपोर्ट करें और उनका साथ दें।
फलस्तीन के समर्थन में लगे नारे के बाद यूपी सरकार में दर्जा प्राप्त मंत्री ठाकुर रघुराज सिंह ने एएमयू पर तीखा प्रहार किया और कहा कि एएमयू को बंद कर देना चाहिए। वहीं बीजेपी नेता कपिल मिश्रा ने भी फलस्तीन के समर्थकों पर करारा वार किया है।
देखिए, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी जो आतंकवादियों का अड्डा बन चुकी है और विश्व में आतंकवाद जो है एक समस्या है विश्व की, चाहे अमेरिका हो, चाहे इंग्लैंड हो, चाहे जापान हो, चाहे जर्मन हो, सब जगह आतंकवादी और हर आतंकवादी मुस्लिम ही होता है। इसलिए इजराइल का आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने सपोर्ट किया है और करना चाहिए। और मैं कहता हूं फिलिस्तीनी में जितने भी आतंकवादी हैं तत्काल उनको ध्वस्त करना चाहिए और इस मुस्लिम यूनिवर्सिटी अलीगढ़ को तत्काल बंद करना चाहिए। मैं तो आदरणीय प्रधानमंत्री और आदरणीय
ये इजराइल में जो भयानक हत्याकांड हुआ, नरसंहार हुआ, माताओं को, बहनों को, बेटियों के साथ जो प्रताड़ना की गई, उसके बाद तुरंत हमास के समर्थन में फिलिस्तीनी जो ये गतिविधि हुई आतंकवादी, इसके समर्थन में बयान देना, इसके समर्थन में खड़ा होना, ये बहुत ही विषैली प्रवृत्ति है। और मुझे लगता है कि ये भारत की सोच, भारत की आत्मा से जुड़ी हुई प्रवृत्ति नहीं है।
उधर एएमयू में फलस्तीन समर्थन में नारे पर सियासी प्रक्रिया भी शुरू हो गई है। बीजेपी ने इस एएमयू में छात्रों के नारे की निंदा की और यूनिवर्सिटी प्रशासन से कार्रवाई की मांग की, जबकि एसपी प्रवक्ता का कहना है कि छात्रों का कोई धर्म नहीं होता।
देश के प्रधानमंत्री आदरणीय नरेंद्र मोदी जी ने भी आतंक की इस घटना के खिलाफ इजराइल का साथ देने की बात की है। इसके बाद अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में वहां के छात्रों के द्वारा फिलिस्तीन का समर्थन, we stand with फिलिस्तीन जैसे नारे निश्चित रूप से निंदा के योग्य हैं। अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के प्रशासन को इस बात को देखना चाहिए और जो लोग भी देश के स्टैंड के विरुद्ध काम करते हैं उनके ऊपर विधिक दायरे में रह के निश्चित रूप से।
देखिए, शिक्षा और तालीम को किसी क्षेत्र, मजहब, धर्म, जात से बांध करके नहीं देखना चाहिए। छात्रों की ना कोई जाति होती है ना कोई धर्म होता है। छात्र आता है शिक्षा ग्रहण करने, हमें उसको शिक्षित करके भेजना चाहिए। कोई किसी कंट्री से आता है, कोई किसी मजहब से आता है, उसकी डिग्री देख करके हमें उसका दाखिला ले करके उसको आगे की शिक्षा प्रदान करनी चाहिए।
वहीं एएमयू पर हनुमानगढ़ी के महंत राजू दास ने प्रतिक्रिया दी और देश में फलस्तीन का समर्थन करने वालों पर वार किया। बरेली में ऑल इंडिया मुस्लिम जमात के राष्ट्रीय अध्यक्ष मौलाना मुफ्ती शहाबुद्दीन रिजवी ने इजराइल और फलस्तीन के बीच जंग को शांत कराने के लिए पीएम मोदी से गुहार लगाई।
कि माननीय प्रधानमंत्री जी ने इजराइल का समर्थन किया और फिलिस्तीन का विरोध किया। दुख इस बात की है, हिंदुस्तान में जहां लोकतांत्रिक है, डेमोक्रेसी है, लेकिन इस डेमोक्रेसी में भी यहां पर भी धर्म लेकर लोग चलते हैं। आतंकवाद का भी धर्म इन लोगों ने बता दिया कि नहीं, आतंकवाद का धर्म क्या है, इस्लाम धर्म है। ये नारा लग रहा है। अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में छात्रों के द्वारा रोड पर तख्ती लेकर फिलिस्तीन आतंकवादी के समर्थन में नारा।
इसराइल और फिलिस्तीन में इस वक्त घमासान की सूरत हाल है, जहां पर सैकड़ों लोग की जानें जा चुकी हैं। ऐसी सूरत हाल में मैं भारत सरकार के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी से अपील करूंगा कि वो मध्यस्थता करें और जंग बंदी की पहल करें, क्योंकि जंगो जिदाल किसी भी मसले का हल नहीं है।
और खबर नोएडा से, जहां सेक्टर 30 में एक सड़क धंस गई। बताया जा रहा है कि डीपीएस स्कूल की सर्विस लेन में कई दिनों से सीवर का ओवरफ्लो हो रहा है, जिसकी वजह से सड़क धंस गई है। सड़क और डिवाइडर के बीच करीब 40 फीट का गैप आ गया है। गनीमत इस बात की रही कि किसी की जनहानि नहीं हुई। आज सुबह करीब 5:30 बजे सड़क धंसने की जानकारी मिली है।
सेक्टर 30 में डीपीएस स्कूल के पास की एक घटना आपको तस्वीर दिखा रहे हैं उस जगह की जहां पर ये सड़क धंस गई है। बताया जा रहा है कि 40 फीट का गैप आ गया है। बहुत दिनों से एक सीवर ओवरफ्लो कर रहा था जिसके कारण ये सड़क धंस गई और ये बड़ा सा गड्ढा बन गया।
का एक धस गई घटना बताई जा रही है, सुबह 5 साढ़े 5 बजे की है। गनीमत यही रही कि किसी की हादसे में जान नहीं गई है, लेकिन आप देखेंगे कि एक बड़ा एरिया है यहाँ पर और ये 15 से 20 फीट का क्षेत्र है। इसके अलावा ये मेन मार्ग है जो कि निठारी जिला अस्पताल से होकर सामने अंडरपास जाता है और डीएनडी की तरफ ये रास्ता जाता है। फिलहाल एहतियात के तौर पे यहाँ देखेंगे बैरिकेडिंग लगा दी गई है, कुछ एरिया ग्रीन मैट से ढका भी गया है ताकि लोग नहीं आए। लेकिन आपको बता दें क्योंकि ये मुख्य सड़क है और यहाँ पर वाहनों का दबाव बहुत रहता है, ऐसे में माना जा रहा है कि ये जो क्षेत्र है ये और बढ़ सकता है और बड़े क्षेत्र में ये गड्ढा हो सकता है, लेकिन इसकी गहराई क्या है ये किसी को अनुमान नहीं है। फिलहाल अधिकारियों से जो बातचीत की गई है उनका ये कहना है कि सीवर लाइन सेक्टर 26-27 के पास धसी थी जिसका साइड इफेक्ट हुआ और ये एरिया धस गया है। फिलहाल इस एरिया को लेकर अब यहाँ पे अधिकारी हैं वो लगातार पहुंच रहे हैं और ये जानने की कोशिश कर रहे हैं आखिर इसको कि क्या वजह रही और क्या ये एरिया और आगे बढ़ सकता है ताकि ये रोड भी आने वाले वक्त में बंद करनी पड़े। इन तमाम चीज़ों को लेकर धीरे धीरे अधिकारी भी यहाँ पहुंच रहे हैं। लेकिन।
और सूत्रों के हवाले से खबर है कि गाजियाबाद को बहुत जल्द रैपिड रेल की सौगात मिल सकती है। अगले सप्ताह से ट्रेन का संचालन शुरू हो सकता है। सूत्रों के मुताबिक पीएम मोदी 16 अक्टूबर को साहिबाबाद से दुहाई तक कॉरिडोर का उद्घाटन कर सकते हैं और इससे लोगों का सफर आसान हो जाएगा। देश की पहली रैपिड रेल दिल्ली से मेरठ के बीच चलाई जाएगी। इसके ज्यादातर काम को पूरा कर लिया गया है और बहुत जल्द ही इस रूट पर रैपिड रेल दौड़ती हुई नजर आएगी। भारत के पहले रैपिड रेल को रैपिडेक्स का नाम दिया गया है। रैपिड एक्स 6 कोच के साथ चलेगी और ये सभी कोच एसी वाले होंगे। इसमें एक साथ 450 यात्री ट्रैवल कर सकते हैं। इसमें एक कोच प्रीमियम होगा और बाकी महिला यात्रियों के लिए होगा। इस ट्रेन में मोबाइल से लेकर इलेक्ट्रिक सामानों के लिए चार्जर आदि की भी सुविधा दी जाएगी।
17 किलोमीटर का पैच वर्क जो है, जो कि साहिबाबाद स्टेशन से लेकर दुहाई डिपो तक बना हुआ है, जिसमें 5 स्टेशन भी आते हैं। 17 किलोमीटर का ये पूरा पैच वर्क तैयार हो चुका है। ऐसे में सूत्रों की अगर माने तो आगामी 16 अक्टूबर को खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा ये जो 17 किलोमीटर का लंबा जो सफर है, इसके लिए जो रैपिड ट्रेन तैयार हो चुकी है, इसकी सौगात आम जनता को दे दी जाएगी। हालांकि अभी तक इसकी आधिकारिक पुष्टि नहीं की गई है, लेकिन दावा इसी बात का किया जा रहा है कि सूत्रों के हवाले से जो खबर आ रही है कि प्रथम चरण में ये ट्रेन जो कि साहिबाबाद से दुहाई डिपो तक चलेगी, उसका लोकार्पण जल्द ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा 16 तारीख को किया जाने वाला है। हालांकि आधिकारिक पुष्टि अभी इसकी नहीं हुई है।
और वक्त हो गया एक ब्रेक का, जल्द लौटेंगे कुछ और खबरों के साथ।
आप देख रहे हैं News18 Uttar Pradesh Uttarakhand.